हेलो फ्रेंड्स, तो आज है navratri का दूसरा दिन और मैंने बनाई है साबूदाने की खिचड़ी। और फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हैं कि साबूदाने की खिचड़ी कितनी ज़्यादा खिली खिली बनी है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है। तो अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो आपकी भी वैसे बनेगी और इसे हम बनाकर खाएंगे इंदौरी स्टाइल में। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो हम शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने कढ़ाई में एक से डेढ़ चम्मच मूंगफली का तेल लिया है। और फ्रेंड्स, साबूदाने मैंने पहले से भिगो के रखे थे, वो किस तरीके से आगे मैं आपको बताती हूँ। तो ऑयल में डाला है मैंने आधा चम्मच जीरा और दो कच्चे आलू इस तरीके से कटे हुए डाल दिए हैं। अगर आप पहले आलू ना उबाल पाएँ तो इस तरीके से बना सकते हैं। तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और स्वाद अनुसार हम इसमें डाल देंगे नमक। और नमक थोड़ा ज़्यादा भी डालें तो चलेगा क्योंकि उस वजह से जल्दी पक जाएंगे। अब हम ढककर तीन से चार मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए, आलू हमारे पक चुके हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अब अगर आप इसमें लाल मिर्च खाते हैं तो फ्लेवर के लिए हम डालेंगे एक चौथाई लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच डालेंगे हम चीनी। फ्रेंड्स, जब हम चीनी इसमें डालते हैं तो इसकी वजह से हमारी खिचड़ी चिपकती नहीं है। और थोड़े से डालेंगे रोस्टेड मूंगफली के दाने। मूंगफली दाने आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब देखिए मैंने साबूदाना कैसे भिगोया था। मैंने जितना साबूदाना लिया था एक बड़े बर्तन में, उन साबूदाने को उतना पानी उसमें डाला है कि वो अच्छे से डूब जाएं और चार घंटे के लिए ढककर एक साइड रख दिया। फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से साबूदाने फूल भी जाते हैं और ड्राई भी हो जाते हैं। तो ये देखिए, सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसे तीन से चार मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। और फ्रेंड्स, आप देखिए बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी, क्वांटिटी में और कम होती जाएगी, बट चिपकेगी बिल्कुल भी नहीं। तो नमक थोड़ा सा स्वाद के लिए और डाल देंगे और डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और धनिया का डालने के बाद भी हम इसे दो मिनट पकाएंगे। बहुत अच्छे से इसका फ्लेवर हो जाता है फ्रेंड्स। और देखिए कितनी खिली खिली लग रही है। अब आखिरी में हम इसमें डालेंगे एक नींबू का रस, उसकी वजह से खट्टे मीठे का जो बैलेंस है वो अच्छा हो जाता है। और फ्रेंड्स, इसे हम आज सर्व करेंगे इंदौर की स्टाइल में, क्योंकि वहाँ पर जब खिचड़ी इस तरीके से साबूदाने की बनाई जाती है तो उसे जो चिप्स है, आलू भुजिया है, मीन्स that आलू जो falahari होता है नमकीन, उसके साथ सर्व की जाती है। तो ये देखिए सर्व करने में भी कितनी खिली खिली लग रही है। अब हम इसमें डालेंगे ऊपर से पहले मीठा वाला नमकीन, फिर थोड़ा सा तीखा वाला नमकीन और नींबू के साथ आप इसको सर्व कीजिए। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और ये रेसिपी आप ट्राई ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए thank you.